हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम पढ़ेंगे NIC, मतलब कि network interface card क्या होता है, ये काम कैसे करता है, इसके क्या टाइप्स हैं, तो ये सब आज इसमें हम पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसे हम पॉइंट वाइज पॉइंट समझने की कोशिश करेंगे कि क्या होता है। तो पहले छोटा सा इसका एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि NIC क्या होता है। तो network interface card क्या है, देखिए इसके नाम से ही पता लग रहा है कि network interface card एक तरह का कार्ड है, एक तरह का फिजिकल कंपोनेंट है या फिजिकल कार्ड होता है जो इंटरफेस की तरह काम करता है हमारे कंप्यूटर और नेटवर्क के बीच में। मतलब कि जब भी हमारे कंप्यूटर को हमारे नेटवर्क तक इंफॉर्मेशन भेजनी होती है तो वो सारा काम network interface card के थ्रू होता है, NIC के थ्रू होता है। तो इसका मेन रोल क्या होता है, हमारे कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन को नेटवर्क पर भेजना। और दूसरा काम क्या होता है, हमारे कंप्यूटर को एक आइडेंटिटी प्रोवाइड करवाना, क्योंकि NIC के अंदर एक मैक एड्रेस होता है जिसका काम क्या होता है, हमारे जो कंप्यूटर है, जो हमारी डिवाइस है, उसको एक आइडेंटिटी प्रोवाइड करवाना मैक एड्रेस के रूप में। तो थोड़ा सा आगे हम समझेंगे step by step, theory wise, point wise point. तो पहले हम एग्जांपल देख लेते हैं कि सपोज हमारे पास दो कंप्यूटर हैं, तो ये दो कंप्यूटर्स आपस में कैसे कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। मतलब कि इन दो कंप्यूटर्स के पास ऐसा क्या जरिया है कि ये एक दूसरे से डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकें या फिर एक नेटवर्क बना सकें, या ये जो कंप्यूटर है ये अपनी इंफॉर्मेशन को नेटवर्क पर कैसे भेज सकता है। तो इसके लिए क्या होता है, इसके लिए हम अपने कंप्यूटर्स में एक NIC इंस्टॉल करते हैं, ठीक है, जो मदरबोर्ड के अंदर इंस्टॉल होता है। कुछ इस तरीके से आपने अगर कंप्यूटर में देखा होगा तो कुछ इस तरीके से NIC मदरबोर्ड के अंदर इंस्टॉल होता है और ये उसका पोर्ट जो है बाहर निकला होता है इस तरीके से। तो इसका काम क्या होता है कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन को लेकर नेटवर्क पर भेजना, कंप्यूटर से जो भी इंफॉर्मेशन नेटवर्क के ऊपर जाती है वो सारी NIC के थ्रू जाती है, ठीक है। NIC ही रीज़न है जो सारी हमारे कंप्यूटर की जो इंफॉर्मेशन है वो नेटवर्क तक भेजता है। तो एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे कंप्यूटर्स हैं और सभी कंप्यूटर्स में एक एक NIC लगी हुई है। तो ये सारे कंप्यूटर्स आपस में कैसे कनेक्टेड होंगे, ये इनके बीच में एक Switch डिवाइस लग जाएगी। तो ये सारे कंप्यूटर्स जो है NIC के थ्रू, NIC में हमारा एक Ethernet cable लगेगा और वो वहाँ से Switch की Switch या Hub या राउटर के अंदर कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से एक हमारा लोकल नेटवर्क बनता है। तो यहाँ पे हम NIC की बात कर रहे हैं, तो NIC का काम क्या है, हमारी इन कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन को नेटवर्क पर भेजना, वो चाहे लोकल नेटवर्क हो चाहे इंटरनेट हो। उसका काम क्या होता है कि कंप्यूटर को एक कैपेबिलिटी प्रोवाइड करवाना कि जो उस कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन है वो एक नेटवर्क पर भेज देना, वो नेटवर्क से चाहे लोकली जाए चाहे इंटरनेट पे जाए, ठीक है, लेकिन कंप्यूटर को एक कैपेबिलिटी प्रोवाइड करवाना होता है NIC का पर्पस, मेन जो पर्पस होता है। तो यहाँ पे हम NIC को स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करते हैं theory wise. NIC is the most necessary hardware component for a network connection installed in computers, servers, printers or any other devices that allow a device to connect with other devices on a network. ठीक है, तो NIC क्या है, हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट हार्डवेयर कंपोनेंट है नेटवर्क के ऊपर। अगर हमें नेटवर्क से कनेक्ट करना है तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हमारा NIC होता है। उसका काम क्या होता है, वो इंस्टॉल होता है हमारे कंप्यूटर्स के अंदर, सर्वर्स के अंदर, प्रिंटर्स के अंदर, हर उस डिवाइस के अंदर जिसे नेटवर्क से कनेक्ट होना है।
It is a circuit board install in a computer that provides a dedicated network connection to the computer. ये क्या एक तरह का सर्किट बोर्ड होता है, कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। ये हमारी मदरबोर्ड के अंदर इंस्टॉल होता है और इसके अंदर इस तरह से एक पोर्ट निकलता है, इथरनेट पोर्ट बोलते हैं इसे, और इसमें R J forty five connector लगता है इसमें, ठीक है। तो NIC भी हमारे कई तरह के आते हैं, वायर्ड, वायरलेस और U S B NIC, जो हम थोड़ा आगे आगे समझेंगे। It is also called a network interface controller, network adapter, LAN adapter, physical adapter या फिर network interface card. इसे बहुत सारे नामों से हम बोल सकते हैं। Any device which wants to connect to the network must contains a NIC card. Even switch and routers also consist NIC in order to connect to the network. ठीक है, तो जैसे कि मैंने बताया कि कोई भी डिवाइस जिसे नेटवर्क से कनेक्ट होना है उसके अंदर NIC card का होना जरूरी है। यहाँ तक कि जो Switch और राउटर डिवाइसेस होती हैं उनके अंदर भी एक NIC डिवाइस होती है, ठीक है, उनके अंदर भी एक मैक एड्रेस होता है, क्योंकि NIC के अंदर क्या होता है, एक मैक एड्रेस होता है, ठीक है, तो उनके अंदर भी एक NIC card होता है। In order to connect to the network. NIC installed in one computer is used to communicate with other NIC which installs to other computer. Every NIC has a 42 bit unique serial number called a MAC address. मतलब कि जो हमारा NIC होती है उसके अंदर एक मैक एड्रेस होता है। ये क्या होता है, एक 48 बिट का एक मैक एड्रेस होता है जो 12 डिजिट्स के हेक्साडेसिमल नंबर्स में होता है। तो ये कैसे होता है, ये हर NIC के अंदर एक यूनिक होता है। वो कैसे होता है कि जो स्टार्टिंग की 24 बिट्स हैं, मतलब कि जो स्टार्टिंग की 6 कैरेक्टर्स हैं, वो हमें एक इंटरनेट अथॉरिटी द्वारा प्रोवाइड करवाए जाते हैं। मतलब कि एक आई ए एन एक अथॉरिटी होती है जिसका फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल असाइंड नंबर अथॉरिटी। मतलब कि एक तरह की अथॉरिटी होती है जो इंटरनेट नंबर को असाइन करवाती है। तो स्टार्टिंग के 6 बिट हमें वहाँ से मिलते हैं और लास्ट के जो 6 बिट होते हैं, लास्ट के 24 बिट्स होते हैं, वो कंपनी अपने अकॉर्डिंग जो है असाइन करती है, ठीक है। तो इसलिए जो NIC के जो अंदर मैक एड्रेस होता है वो हमेशा यूनिक होता है, ठीक है। तो जो स्टार्टिंग जो 24 बिट्स होती हैं उन्हें ओ यू आई बोलते हैं, मतलब ऑर्गेनाइजेशन यूनिक आइडेंटिफायर। और जो लास्ट की 24 बिट्स होती हैं उन्हें वेंडर स्पेसिफाई होती हैं, वो मतलब वो वेंडर जो है अपने अकॉर्डिंग उन्हें स्पेसिफाई करता है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बताया कि ये 48 बिट्स का यूनिक एक एड्रेस होता है, 48 बिट्स में बोलते हो या फिर 6 बाइट्स का होता है, ठीक है। मतलब कि 48 डिवाइड बाय 8 अगर करोगे तो 6 बाइट्स में आता है, ठीक है। Which is stored in ROM carried on the card. Every computer must have at least one NIC if it wants to connect to the internet. तो वही मतलब है, अगर हमें किसी भी डिवाइस को अगर हमें नेटवर्क से कनेक्ट करना है तो उस डिवाइस के अंदर हमें NIC का होना बहुत जरूरी है। एक डिवाइस के अंदर एक NIC भी हो सकता है या एक से ज़्यादा NIC भी हो सकते हैं। तो अगर एक डिवाइस के अंदर एक से ज़्यादा NIC है तो उस डिवाइस में उतने ही इसके मैक एड्रेस होंगे।
Every NIC comes with a speed rating such as 11 Mbps, 100 Mbps that suggest the performance of the NIC. मतलब कि जो NIC होती है उसकी भी एक स्पीड रेटिंग होती है, क्योंकि NIC का काम क्या है, हमारे कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन को लेकर नेटवर्क तक भेजना। तो NIC की भी अपनी एक स्पीड लिमिट होती है, मतलब कि कितने रेट में वो डाटा कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन को लेकर नेटवर्क तक भेजता है, ठीक है। तो जैसे कि अगर आप कोई NIC अगर बाय करोगे तो 100 एमबीपीएस की, 300 एमबीपीएस की NIC आती है, 1 जीबीपीएस तक की भी NIC आती है, मतलब कि 1000 एमबीपीएस तक की NIC भी आती है। तो NIC में क्या होता है, अगर आपके पास सपोज 100 एमबीपीएस का एक वो आपने कोई NIC card purchase किया, आपने कंप्यूटर में इंस्टॉल है, और अगर आपने 300 एमबीपीएस का आपके पास इंटरनेट का कनेक्शन है, तो जो आपका NIC है वो 100 एमबीपीएस के डाटा को कंट्रोल कर सकता है, मतलब कि उसकी जो लिमिट है वो 100 एमबीपीएस ही है, ठीक है। तो वो क्या होगा, आपको जो स्पीड मिलेगी वो 100 एमबीपीएस के आसपास ही मिलेगी, इससे ऊपर आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इसी अकॉर्डिंग अगर आपका इंटरनेट अगर आपका हाई है तो आपको NIC भी उसी हिसाब से आपको अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करनी पड़ती है, ठीक है। तो इस पॉइंट का मतलब यहाँ पे यही है, क्योंकि NIC जो है हमेशा स्पीड रेटिंग में आती है। अगर आप अमेज़न पे जाके आप चेक भी करोगे तो वहाँ पे आप चेक करोगे 100 एमबीपीएस का जो NIC है और 300 एमबीपीएस का, तो इस तरह से आपको मिलेगी। तो दोस्तों I hope आपको NIC के बारे में एक थोड़ा सा आइडिया मिल गया होगा कि NIC क्या होता है। तो थोड़ा देख लेते हैं कि NIC काम कैसे करता है, मतलब कि जो फिजिकल फिजिकल लेवल पे वो काम करता है वो कैसे करता है। तो इसे भी हम पॉइंट वाइज पॉइंट समझने की कोशिश करते हैं क्या होता है। अगर आपको सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो सारी इन्फॉर्मेशन मेरी वेबसाइट पर जाके मिल जाएगी, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो पहले समझ लीजिए कि क्या होता है, मैं फिर आप जाके देख सकते हैं, आप उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो पॉइंट वाइज पॉइंट समझने की कोशिश करते हैं। It is a physical card और chip which contains MAC address helps to identify the device on the network. ये क्या है, जैसे मैंने बताया कि एक फिजिकल कार्ड या चिप बोल दो या फिजिकल कार्ड बोल दो या LAN Card बोल दो, किसी भी नाम से हम बोल सकते हैं, जो कंटेन्स करता है मैक एड्रेस, और उस मैक एड्रेस का काम क्या होता है, हेल्प करता है to identify the device on the network. NIC works on the physical layer and the data link layer, मतलब कि जो हमारा NIC है वो फिजिकल लेयर और डाटा लिंक लेयर दोनों पे काम करता है। तो वो कैसे करता है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि NIC का काम किया है कि हमारे कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन को लेके फिजिकली उसे नेटवर्क पर भेजना, ठीक है। जो सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो कम हमारे मशीन, जो हमारी मशीन की जो इन्फॉर्मेशन हमें नेटवर्क तक भेजनी है वो NIC के थ्रू जाती है फिजिकली, ठीक है। तो इसलिए क्या है, फिजिकल लेयर के ऊपर काम करता है। और सेकंड आती है हमारी डाटा लिंक लेयर। तो NIC के अंदर क्या होता है, NIC के अंदर एक मैक एड्रेस होता है। तो मैक एड्रेस जो है हमारा डाटा लिंक लेयर के ऊपर काम करता है, क्योंकि NIC का काम क्या है, जब भी कोई पैकेट जो है NIC तक आएगा तो NIC क्या है, उसके ऊपर एक फ्रेम की लेयर चढ़ाया जाता है जिसके अंदर सोर्स और डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस होता है। तो मैक एड्रेस जो है हमारा डाटा लिंक लेयर के ऊपर काम करता है। तो इसलिए ये जो NIC है वो फिजिकल लेयर और डाटा लिंक लेयर के ऊपर काम करता है। तो दोस्तों थोड़ा सा और समझने की कोशिश करते हैं NIC कि NIC जो है डाटा को कैसे ट्रांसफर करता है और कैसे रिसीव करता है। तो step by step point wise point समझने की कोशिश करते हैं यहाँ पे भी। तो पहले यहाँ से देखते हैं how NIC transmit the data.
For outgoing data first the network protocol transfer a packet to the buffer present on the NIC. ठीक है, सबसे पहले क्या होता है कि जो नेटवर्क लेयर होती है वहाँ से जो पैकेट्स हैं वो सबसे पहले NIC के अंदर आते हैं। NIC के अंदर जो बफर होता है उसमें आते हैं। देन क्या होता है, वो जो पैकेट होता है उसके ऊपर एक फ्रेम की लेयर चढ़ जाती है। फ्रेम की लेयर मतलब उसके अंदर एक सोर्स और डेस्टिनेशन जो का जो मैक एड्रेस है उसमें अटैच हुआ आता है। जैसे कि यहाँ पे कह रहा है then the source and the destination MAC address are attach as the frame header and calculate the CRC. CRC क्या होता है? सीआरसी मतलब साइक्लिक रिडंडेंसी कोड। ये क्या एक तरह की न्यूमेरिक वैल्यू होती है जो एरर को डिटेक्ट करने के काम आती है। ठीक है, ये क्या है, एक तरह का एक चेकसम होता है। चेकसम क्या होता है, एक तरह का कोड होता है जो एरर को डिटेक्ट करने के काम आता है। तो सीआरसी जो है एक चेकसम का एक टाइप है जिसका जो पर्पस होता है of detecting errors. And lastly NIC transmits frame on to the medium as bit signals. ठीक है, तो ये तो हमारा NIC है जो डाटा को ट्रांसफर कर रहा है फिजिकल लेवल पे। ठीक है, जो नेटवर्क प्रोटोकॉल से जो है पहले पैकेट्स आते हैं, फिर वहाँ से वो फ्रेम्स में कन्वर्ट करता है NIC उन पे, उनमें सोर्स और डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस और सीआरसी ये सब मतलब उसमें करता है। देन क्या करता है, वो नेटवर्क के ऊपर से भेज देता है। और रिसीविंग टाइम पे क्या करता है NIC, तो जैसे कि यहाँ पे कह रहा है कि जो सिग्नल्स होते हैं सबसे पहले वो NIC के पास आते हैं। NIC क्या करता है, उन सिग्नल्स को जोड़ के फ्रेम में कन्वर्ट करता है। Bit signals travel along with the medium and are received by the NIC, then the received bits are formatted into the frame. तो जैसे कि मैंने बताया कि सबसे पहले क्या करता है NIC जो है सिग्नल्स को रिसीव करता है और उसको फ्रेम में कन्वर्ट करता है। देन सबसे पहले वो सीआरसी को चेक करता है। First the CRC is calculated and compare to the CRC in the frame trailer. If they don't match that means the frame is damage and change and the frame is discarded. ठीक है, if CRC is okay then the destination MAC address को चेक किया जाता है। Once the MAC address is checked and verify, the frame header and trailer are removed and the packet comes out from the trailer. ठीक है, तो ये सब चेक करने के बाद जो NIC है जो उससे फ्रेम का जो हेडर है उसको रिमूव कर देता है और पैकेट बाहर आता है और फिर पैकेट को वो आगे भेज देता है नेटवर्क प्रोटोकॉल के पास और वो सारी इन्फॉर्मेशन हमारे कंप्यूटर तक आ जाती है। ठीक है दोस्तों, तो कुछ इस तरीके से हमारा NIC काम करता है। तो ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है ये सारी मैंने अपनी वेबसाइट पर दे रखी है, आप जाके वहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों लास्ट में हम थोड़ा सा NIC के टाइप्स के बारे में पढ़ लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले आती है हमारी वायर्ड NIC, मतलब कि एक दो तरह की NIC होती है, एक तो होती है इंटरनल और एक होती है एक्सटर्नल। या आप एक टाइप कर सकते हैं एक वायर एक वायर्ड NIC और एक वायरलेस NIC, जिसमें वायर्ड में हमारी ये आती है और वायरलेस में ये दोनों आती हैं। और इंटरनल और एक्सटर्नल NIC में हमारी ये दोनों हमारी इंटरनल होती हैं और ये हमारी एक्सटर्नल NIC होती है। ठीक है, तो टाइप्स में आप किसी भी तरह के टाइप्स आप बना सकते हैं, क्योंकि आपको कहीं आप किसी बुक में आपको इंटरनल NIC और एक्सटर्नल NIC मिलेगी और कहीं पे आपको मिलेगी वायर्ड NIC और वायरलेस NIC। ठीक है, कहीं आपको इस तरह से मिलेगी वायर्ड, वायरलेस और यूएसबी NIC।
तो टाइप्स जो हैं NIC के आप किसी भी तरीके से मान सकते हैं, लेकिन जो NIC जो है वो इन तीन तरह की NIC आती हैं। एक इस तरह की NIC आती है जिसमें इथरनेट पोर्ट लगता है, और एक वायरलेस इस तरह की NIC आती है, और एक यूएसबी NIC आती है जो भी एक वायरलेस NIC होती है। तो वायर्ड NIC में क्या होता है, वायर्ड NIC में हम इथरनेट पोर्ट से हम कनेक्ट करते हैं, जिसमें हमारे इथरनेट केबल लगाते हैं। और ये ये क्या होती है, हमारी इंटरनल NIC होती है जो कंप्यूटर के अंदर लगती है, ठीक है, मदरबोर्ड के अंदर लगती है। और एक इंटरनली में एक हमारी wireless NIC आती है कुछ इस तरीके से, जो रेडियो सिग्नल्स की हेल्प से जहाँ पे वाईफाई सिग्नल्स ट्रांसफ़र होते हैं। और हमारी वायरलेस में हमारी एक यूएसबी NIC आती है जो एक्सटर्नल NIC होती है, जो बाहर जो यूएसबी पोर्ट के अंदर लगाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह के इस तरीके से आती है। और जो हमारी NIC आती है वो इस स्पीड रेटिंग्स में आती है, मतलब जैसे कि अगर आप कोई NIC बाय करोगे तो 100 एमबीपीएस की NIC या 300 एमबीपीएस की जो NIC मैक्सिमम जो उनकी लिमिट होती है उस तरीके से आती है। तो I hope आपको NIC के बारे में थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा। तो thank you दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया या आपको NIC के बारे में थोड़ा सा भी समझ में आया तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं द स्टडी जीनियस। आप मेरी वेबसाइट पर भी जाके आप एक बार विजिट कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और मेरा एक फेसबुक चैनल है, आप उसको भी लाइक कर सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।